Hello everybody, welcome back, welcome my dear students. Dear students, आज आपके लिए एक मैं न्यू वीडियो लेके आया हूँ जो कि बायोफिजिकल टेक्निक्स जो होती है उससे रिलेटेड है। जो फिजिक्स के मेथड्स हैं, कुछ अप्लाइंसेज हैं जिनका हम जब यूज़ करते हैं तो उस हम बायोलॉजिकल जो मटेरियल है उसका एनालिसिस अच्छे से कर पाते हैं। So they are the biophysical techniques, techniques और मेथड्स। तो इन मेथड्स में जो आज आपको मैं टॉपिक करवाने जा रहा हूँ that is about the circular dichroism spectroscopy. इसको हम CD Spectroscopy का भी नाम दे देते हैं और ये बहुत ही एक रेलेवेंट मेथड है, एक एनालिटिकल तकनीक है जिससे हम क्या कर सकते हैं, कोई भी मैक्रोमोलिक्यूल्स है, चाहे वो डीएनए है, आरएनए है, प्रोटीन्स है, बायोमोलिक्यूल्स जिसकी बात करते हैं। सो इससे हम जो बायोमोलिक्यूल्स हैं उनको हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं on the basis of their ability to, uh, absorb the light, that is the polarise light. इसमें जो लाइट है that is polarised, polariser monochromator होता है, वो एक सिंगल वेवलेंथ बना देता है, फिर लाइट की अब्जॉर्प्शन जो कितनी की है, एक डिटेक्टर लगा होता है, वो कर्व्स दे देता है, रीडिंग आ जाती है। उसी के हिसाब से उनका अब्जॉर्प्शन का जो स्पेक्ट्रा है उसी के हिसाब से हम देख लेते हैं what is that biomolecules. तो very useful technique for specially for nucleic acid. Nucleic acid के लिए जो बहुत अच्छी टेक्निक्स है फॉर डीएनए, आरएनए। तो आज हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपने व्यूअर से, अपने सब्सक्राइबर से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखा करिए। वीडियो जैसे ही आपको नोटिफिकेशन आता है, अगर नोटिफिकेशन नहीं आता हो तो सब्सक्राइबर बटन जो है इसके साथ जो बेल आइकन है उस पर ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए, आपको जो भी मेरे वीडियो है सभी के लिंक आ जाएंगे। एंड जब भी नोटिफिकेशन आता है प्लीज़ वीडियो लाइक करिए करिए, कमेंट करिए और उसको शेयर करिए, तो इससे मोटिवेशन मिलती है एंड और ज़्यादा दिल करता है और अच्छे वीडियो बनाए जाएं। तो जो मेरा मोटिव है चैनल बनाने का, एजुकेशन को स्प्रेड करने का वीडियो, तो that, that should be, uh, fulfilled with your participation. तो जितना अच्छे से आप पार्टिसिपेट करते हो, सपोर्ट करोगे, मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो I hope आप आगे से जो मैं वीडियो के जैसे लिंक आएंगे सभी आप देखोगे और उसको शेयर करोगे। तो चलिए अभी हम आगे अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है circular dichroism, that is the CD Spectroscopy. तो इसके बारे में आज डिटेल में करेंगे एंड ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाती है ऑन the three D वे, और जो स्ट्रक्चर्स हैं जो ओरिएंटेशन करते हैं उनको हम कॉन्फॉर्मेशंस कहते हैं, ठीक है, ये आपको पता है। जो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं उसकी पर्टिकुलर ओरिएंटेशंस जिस हिसाब से होती है उस हिसाब से लाइट को वो स्कैटर करेंगे या अब्जॉर्ब करेंगे। सो जो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं इन द सोल्यूशन एंड उसका स्ट्रक्चर हम देख सकते हैं, इंफॉर्मेशन मिल सकती है by studying their absorption of polarise light. इसमें पोलराइज लाइट का यूज़ करते हैं, कैसे वो पोलराइज लाइट को अब्जॉर्ब कर रहे हैं उसी के बेसिस पे हम एनालाइज कर पाते हैं कि ये कौन सा मटेरियल है। तो इससे हम उसका स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर लेते हैं by using the circular dichroism, जिसको CD Spectroscopy कहते हैं। CD Spectroscopy जो है ये मेज़र करती है differential absorption of the right and the left circularly polarise light as function of wavelength. इसमें जैसे सीडी की तरह फॉर्म होता है, हाफ डिस्क की तरह समझ लो, राइट एंड लेफ्ट फॉर्म, उसी तरह से एब्जॉर्प्शन हो जाती है इसमें राइट की भी और लेफ्ट की भी। तो जो ओल्डर टेक्निक इसके लिए थी that was optical rotatory dispersion, ORD spectroscopy कहते थे। अब ये सीडी में जो इसका न्यू फॉर्म है। तो ये ability of an optically active जो, अ, क्रोमोफोर है, क्रोमोफोर ऑक्सो, ऑक्सोक्रोम मैंने बताया था आपको, जो कलर मिट करते हैं, कलर अब्जॉर्प्शन वाले हैं, वो लाइट का जो प्लेन है वो रोटेट कर देते हैं राइट और द लेफ्ट, सो उसको ओआरडी कहते थे। And CD and ORD जो है are manifestation of same phenomena, इसमें भी सेम फिनोमिना चलता है। They are merely जो है two way of investigate, investigating the interaction of polarise light with optically active molecule. इसमें मॉलिक्यूल फर्स्ट ऑफ ऑल जो डिटेक्ट करना है वो ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, जो इसको रिस्पॉन्स कर रहा है डैट इज ऑप्टिकल एक्टिव या कायरल, ऐसे समझ सकते हो। And since the ORD जो स्पेक्ट्रोमीटर है are available before CD, CD से पहले ओआरडी थे, तो अर्ली जो वर्क था in the field yielded ORD spectroscopy, तो पहले ये स्पेक्ट्रा बनता था। होएवर जो सीडी की जो सिंप्लिसिटी ज़्यादा है रिलेटिवली उससे अच्छा सिंपल है, and makes CD analysis superior to ORD, तो इसलिए सिंप्लिसिटी की वजह से ओआरडी के ऊपर ये सुपीरियर मेथड है। तो ओआरडी को हम अब यूज़ नहीं करते, सो ये रेयरली ही यूज़ किया जाता है, ज़्यादा सीडी मेथड यूज़ करते हैं। इसमें क्या है, a beam of the monochromatic light consist of electromagnetic wave oscillating in all plane perpendicular to direction of the beam. So जो प्लेन पोलराइज लाइट है that consist of the wave in single plane, उसका एक प्लेन में ही लाइट गुजरती है, यानी सिंगल वेवलेंथ। अगर आपने एक्स के अकॉर्डिंग करनी है तो वाई जेड एक्सिस कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, उसको हम प्लेन पोलराइज लाइट कहते हैं, ये आपने पढ़ा होगा लोअर क्लासेस में। एंड That light consist of wave oscillating in single plane may be obtained by passing a beam of monochromatic light through a Nicol prism और ए पोलराइजिंग स्क्रीन, जिसको पोलराइड कहते हैं। या तो हम इस पोलराइज बनाने के लिए एक पोलराइड का यूज़ करेंगे या निकोल जो प्रिज्म है उसका यूज़ करेंगे। सो सर्कुलरी जो polarise light है may be obtain by superimposing two plane polarise light wavelength of the same wavelength. इसमें दो वेव को सुपर इम्पोज करके भी हम प्लेन पोलराइज लेते हैं। जब वो सुपर इम्पोज हो जाएंगे तो उसके प्लेन जो है आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो आपको सिंगल प्लेन में मिल जाएगी। एंड एम्पलीट्यूड को हम कर सकते हैं उसी के हिसाब से change, but differing in phase by one quarter of wavelength in their plane of polarization by 90, ये डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। तो such light can be either right और left circularly polarize depending on relative position of the peak of two component of plane polarized wave. So wave जो है उसकी पीक कहाँ आ रही है, 90 डिग्री के एंगल कहाँ बन रहा है, राइट साइड बन रहा है या लेफ्ट साइड बन रहा है, इसी को हम कह देते हैं राइट साइड प्लेन पोलराइजर या लेफ्ट साइड, ये चीज़ें होती हैं। तो ये लाइट यहाँ पे यूज़ की जाती है। सो सुपर इम्पोजिशन जो बनती है of right and left wave of equal amplitude and wave result in plane polarize light. फिर राइट एंड लेफ्ट की जो वेव्स होती हैं वो मैच कर जाती हैं उसके फील्ड और एक सिंगल वेव लेंथ बन जाती है, इसको प्लेन polarized light कहते हैं। तो ऐसे हम लाइट को ऑब्जर्व करते हैं और जो उस प्लेन polarized light के बाद में उसको दोबारा रिजॉल्व कर सकते हैं राइट एंड लेफ्ट वेव को, बाद में इसको डिकम्पोज भी किया जा सकता है। सो इस सिमेट्रिकल और कायरल जो मॉलिक्यूल है that those cannot be superimposed on their mirror image interact with plane polarized light in such a way that right and left wave are differentially absorbed and reflected. इसमें क्या होता है, आपने लेना है अकायरल, एसिमेट्रिकल और कायरल, तो उसमें होता है जो इमेज सुपर इम्पोज नहीं होते, मिरर इमेज एक जैसे नहीं नजर आते, इसको कहते हैं नॉन सुपर इम्पोज। तो इसमें जब ये लाइट पड़ती है तो स्टूडेंट्स क्या होता है, यहाँ लिखा हुआ है इंटरेक्ट करता है लाइट के साथ and in such a way that right and left wave differentially absorb and refracted, अलग अलग वो अब्जॉर्ब हो जाती हैं अपनी डिफरेंशिएबिलिटी के हिसाब से और रिफ्रैक्ट होती हैं, न्यू मीडियम में चली जाती हैं। एज कॉन्सिक्वेंस रिजल्टेंट जो आर एंड एल वेव है combine to give a beam of polarise light in different plane to incident, वो एक प्लेन डिफरेंट में काम करती है, दोनों इकट्ठी होकर एक वेव लेंथ दे देती हैं। So the observed angle of rotation जो है इसका is referred as specific rotation, alpha lambda कहते हैं। हो एवर मोर एवर देखें the differential जो अब्जॉर्प्शन है और आर एंड एल वेव की lead them having different amplitude so that the transmitted beam is Elliptically rather than circularly. तो इसमें जो बीम बनता है वो एलिप्टिकल बनता है, सर्कुलर नहीं बनता। एलिप्टिकली सिटी में एक एंगल लेते हैं, यहाँ पे थीटा बना है, is often measure at the rather than extension. तो ये एंगल हम इस तरह से ले लेते हैं, कितना एलिप्टिकली बना है। 33 delta E degree. Delta is the difference in the extension of R and L wave. कितना एक्सटेंड होके एक सिंगल वेव लेंथ दे दी है, उसका डिफरेंस क्या है। यूजली जो सी डी स्पेक्ट्रम है is a plot of variation of ellipticity with wavelength. C D में जो आपका स्पेक्ट्रम बनता है उसका वेरिएशंस देखते हैं, एलिप्टिसिटी कैसे चेंज होती है, कैसे पीक्स बनती हैं। तो ये एंगल यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I hope आपको ये इतनी डिस्कशन समझ आ गई होगी। आगे इंस्ट्रूमेंटेशंस की बात करते हैं स्टूडेंट्स, इसमें क्या-क्या लगा होता है उस पर आ जाते हैं। इंस्ट्रूमेंटेशंस में the main component इस जो सी डी स्पेक्ट्रोमीटर है, इसमें दिया हुआ फिगर में R and L circularly polarise radiation is produce from single monochromator से बन जाते हैं, passing through plane polarise light through a electro optic modulator. एक होता है मॉडुलेटर, वो सिंगल वे बना देता है। This is a crystal subject to alternating current that transmit either right और L component of the light dependent on polarity of the electric field to which is expose. तो इसमें क्रिस्टल ही होता है जिसमें एक सिस्टम डिज़ाइन किया होता है और एसी करंट पास किया जाता है, तो आर एंड एल ऑसिलेशन बन जाती है। सो जो फोटो मल्टीप्लायर एक डिटेक्टर है, प्रोड्यूस करता है voltage proportional to the ellipticity of polarisation. उसी हिसाब से डिटेक्टर, uh, वोल्टेज प्रोड्यूस कर देता है, वेरिएशन दे देता है of polarisation of combined beam falling on the photo multiplier. Photo multiplier के ऊपर जो बीम्स पड़ेगा वो वोल्टेज की डेफ्लेक्शन दे देता है, ठीक है। उसके बाद है प्रोटीन कन्फर्मेशंस। ये थे इसके इंस्ट्रूमेंटेशंस, I hope आपको समझ आ गया होगा इसमें। आगे आते हैं इसके Applications. प्रोटीन्स के जो कन्फर्मेशंस हैं वो इससे पता चल जाते हैं। प्रोवाइड इंफॉर्मेशन जो है about relative amount of major type of secondary structure, alpha beta random coil within protein solution पता चलता है। करंटली जो सी डी स्पेक्ट्रा है cannot provide detail information about specific tertiary structure of protein because the relevant theory required for their precise interpretation has not been developed to include the effect of either conformations other than alpha beta and random coil. तो इसका जो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर्स है या टर्सरी स्ट्रक्चर है उसके ऊपर अच्छे से ये थ्योरी काम नहीं करती क्योंकि इसकी कोई थ्योरी अभी डिज़ाइन नहीं हुई। तो इसकी जो कन्फर्मेशंस है वो इसकी थोड़ी कॉन्ट्राडिक्टरी है।
एंड जो इसमें रैंडम कॉइल बनते हैं या डाइसल्फाइड ब्रिज बनते हैं या एरोमेटिक साइड चेन है या प्रोस्थेटिक ग्रुप है, ये इसको वेरी करते हैं। However before deciding the CD is no use in investigation of protein, it should be noted that the high resolution of X-ray diffraction data used to elucidate the specific tertiary structure. तो इसमें हम एक्सरे का यूज़ कर लेते हैं अगर आपने टर्शरी स्ट्रक्चर को एल्यूसिडेट करना है, and are available for only relative few crystallizable protein. कुछ ऐसी प्रोटीन्स है जो क्रिस्टलाइजेबल प्रोटीन्स हैं, उसके लिए ये काम करता है एंड काफ़ी एक्सपेंसिव मेथड है, डिफ़िकल्ट है and perhaps impossible to obtain for most protein in a for foreseeable future. तो इसका इतना ज़्यादा फ्यूचर नहीं है टर्शरी स्ट्रक्चर के लिए। सो जो सी डी स्पेक्ट्रा है और अल्फा हेलिक्स का देखें या बीटा कन्फर्मेशन देखें या रैंडम कॉइल देखें of poly L amino acid are known and are distinctly different from each other. इसके एक दूसरे से डिफरेंट है। These have been use as standard in calculating the percentage of each form of the secondary structure in protein. तो ये स्टैंडर्ड है, ये अच्छे इसके रिजल्ट इसने दिए हैं CD Spectroscopy ने, अल्फा बीटा के रैंडम कॉइल के, उसको स्टैंडर्ड की तरह यूज़ कर लेते हैं प्रोटीन का डाटा कंक्लूड करने के लिए। हाउएवर मोर इम्पोर्टेंटली देखें तो सी डी है of a macromolecule is a very sensitive to conformational changes. Conformation changes के काफ़ी सेंसिटिव है। इवन if the spectrum जो है सी डी का of a protein is far too complex for determination of its structure, so it is usually possible to study almost any interpretation with protein. For example इससे कर सकते हैं इंटरप्रिटेशन वैसे, जैसे C D spectra may be use to determine the binding constant of substrate, cofactor, inhibitor, activator और एंजाइम, ये सभी प्रोटीन्स होते हैं, इसका पता कर सकते हैं। सो the binding of three सिस्टेडाई जो सिस्टिडिलिक एसिड है to active site of pancreatic ribonuclease जो एंजाइम है, changes the C D of tyrosine remote from that of site. तो टायरोसिन के साथ इसकी वेरिएबिलिटी चेक कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है प्रोटीन के लिए वैसे। This show that the binding of this inhibitor cause the conformation change in distinct part of enzyme. यानी कोई अगर एंजाइम की इनहिबिशन करवाई है, इनहिबिट हो रही है, तो उससे सी डी स्पेक्ट्रा अलग आएगा, नॉर्मल एंजाइम का अलग आएगा। तो सिंस the डीनेचुरेशन अगर हो जाए प्रोटीन्स की या एंजाइम्स की और कन्वर्जन हो जाती है alpha and beta form to random coil में हो जाते हैं, it may readily sensitively followed by CD Spectroscopy. तो इसमें डीनेचुरेशन भी प्रोटीन्स की पता चल जाती है। आगे आता है student conformation of nucleic acid. जो सी डी स्पेक्ट्रम है of single standard nucleic acid may be calculated fairly accurately from knowing its nearest neighbour frequency पता करने से। So any differences between the calculated and measure CD spectrum must be due to variation in structure such as डबल स्टैंडर्डनेस जो है कहता है उससे स्ट्रक्चर की वेरिएशन आएगी। सो जो सी डी थ्योरी है फॉर डबल स्टैंडर्ड डीएनए की is not yet complete. Double standard की कंप्लीट नहीं है, सिंगल के लिए अच्छी है। एंड हाउएवर जो स्पीडी स्पेक्ट्रम है of double standard seem to be independent of base composition in wavelength range usually study. तो वो बेस के हिसाब से इंडिपेंडेंट बताता है। So large increase in the C D spectrum of mononucleotide when they are linked to form even short chain of oligonucleotide originally provided evidence that hydrophobic जो इसमें इंटरेक्शंस हैं आर स्टैक बेस में essential in stabilizing the double standard. इसमें हाइड्रोफोबिक जो इंटरेक्शन है डबल स्टैंडर्ड को स्टेबलाइज करती है। तो इसमें जब हम ओलिगोन्यूक्लियोटाइड जोड़ के थोड़ा सा भी डबल स्टैंडर्ड बना दें तो सी डी स्पेक्ट्रो जो है चेंज हो जाता है। Although all the nucleotide are optically active, पता ही है, तो सी डी जो है of polynucleotide is greatly increase when they are adopted in helical conformation. जब हेलिकल में देखेंगे, डबल हेलिक्स देखेंगे का स्ट्रक्चर न्यूक्लियोटाइड को तो अच्छी रिजल्ट आते हैं। सो द सी डी जो spectra are frequently use to study the change in structure of nucleic acid such as loss of helicity of single stranded nucleic acid as function of temperature, pH, structure change on binding cation and protein, effect of binding of amino acid to appropriate tRNA, transition between single and double stranded nucleic acid, DNA histone interaction, chromatin and structure of ribosomal RNA in ribosome. तो ये जो सारी चीज़ें हैं इनको बहुत अच्छे से ये कन्फर्मेशंस बता देती है, क्योंकि अब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा काफ़ी फ्रिक्वेंटली वेरी कर जाता है अगर न्यूक्लिक एसिड में कोई माइन्यूट सी भी चेंजेस आ जाए। तो students this was all about the CD Spectroscopy. I hope आपको इसके एडवांटेजेस समझ आ गए होंगे, न्यूक्लिक एसिड के लिए कैसे एडवांटेजेस है, प्रोटीन के स्ट्रक्चर के लिए कैसे है। और आगे आपको मैं इसका जो डायग्राम है वो बता देता हूँ, ये रह गया था तो ये लास्ट में इसलिए रखा था ताकि आपको थोड़ी बेटर वे में अंडरस्टैंडिंग हो सके। तो चलिए अभी देखते हैं इसमें क्या है। ये first of all radiation source है जो रेडिएशन डालेगा, मोनोक्रोमेटर जो सिंगल वेव देगा, मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन जो कैंसिल आउट कर रहा है, बाकी सीधी एक वेवलेंथ आ रही है। लीनियर पोलराइज है, प्लेन पोलराइज रेडिएशन आ गई। फिर इलेक्ट्रो ऑप्टिक मॉड्यूलेटर है, इसको इंक्रीज कर रहा है। अल्टरनेटिव करंट से आर एंड एल जो पोलराइज लाइट रेडिएशन बन रही है। फिर सैंपल के ऊपर आर एंड एल दोनों पड़ रही है। फिर डिटेक्टर लगा है। एलिप्टिसिटी जो है इसकी एलिप्टिकली पोलराइज रेडिएशन ऐसे आएंगे जो असली एलिप्टिकल फॉर्म में ये डिटेक्टर लगा हुआ है, इसको ये डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद एम्पलीफायर और सिग्नल प्रोसेसर है, जो यहाँ से डिटेक्टर से जो सिग्नल आ रहा है उसको ये क्या करेगा, एम्पलीफाई कर देगा। फिर यहाँ रिकॉर्डर है, इसको रिकॉर्ड कर लेगा। तो these are the main component of the CD spectrometer. I hope आपको ये सारा समझ आ गया होगा and you can take revision from this again.
थोड़ा और जूम कर देता हूँ। So student, this was all about CD Spectroscopy. I hope आपको अच्छे से वीडियो डिस्कशन समझ आ गई होगी। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है students for C S I R NET और other competitive exam. C S I R NET में डायरेक्टली ये बायोफिजिकल्स जो टेक्निक्स हैं उनमें दिया हुआ है। वंस अगेन नोट कर लीजिए, बायोफिजिकल्स टेक्निक्स, उसके अंडर ये टॉपिक है, आप सिलेबस देख सकते हो लाइफ Science का, वहाँ आपको ये मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा डियर स्टूडेंट्स, काइंडली कमेंट करिएगा। एंड मेरा माय व्यूअर्स जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया है, प्लीज़ वीडियो ज़रूर देखा करिए, लाइक करा करिए, और उससे मुझे और मोटिवेशंस मिलती है और आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो आते रहेंगे। Thank you very much and God bless you.